हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे YouTube channel knowledge with AALOK SINGH RAJPOOT में। अब नहीं आएगा अगला वेतन आयोग, यानी कि अभी आपको पता है कि सातवां वेतन आयोग इस टाइम पे रनिंग में है, तो अब जो है आठवां वेतन आयोग नहीं आएगा। अब जो है इस फॉर्मूले से तय होगी आपकी सैलरी और पेंशन, यानी कर्मचारियों की सैलरी और जो है पेंशनर्स की पेंशन जो है अब इस नए फॉर्मूले से तय हो सकती है। हो सकता हो आगे, आगे आने वाले दिनों में आपको आठवां वेतन आयोग नहीं आएगा। जब आपका आठवां वेतन आयोग यानी नेक्स्ट पे कमीशन नहीं आएगा तो कैसे सैलरी का डिसीजन होगा, पूरा इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले। पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिए। ये वीडियो सभी कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पहली बार आए, यानी अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड बटन पर प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए आप इस घंटे के निशान को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट कर लीजिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को वॉच कर पाएंगे। आप हमारे चैनल पर central government employees, state government employees, pensioners, family pensioners, defence, postal, railway, डाक सभी टाइप के कर्मचारियों के लिए हम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं। चलिए आपको लेके चलते उस न्यूज़ पर पूरा डिटेल में आप ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, आप सारी चीज़ें डिटेल में बात करेंगे हम। सातवें वेतन आयोग के तहत सैलरी बढ़ाने के लिए लगातार सरकार से बातचीत कर रहे कर्मचारियों के लिए एक बड़ी चौंकाने वाली खबर आई है। केंद्र की सरकार अब सातवें वेतन आयोग को खत्म करने की तैयारी कर रही है। सूत्रों के मुताबिक सातवें वेतन आयोग के बाद अगला वेतन आयोग नहीं आएगा। सरकार इस दिशा में काम कर रही है कि अड़सठ लाख केंद्रीय कर्मचारी और बावन लाख पेंशन धारकों के लिए एक ऐसी व्यवस्था बनाई जाए जिसमें उनकी सैलरी को रिवाइज करने की ज़रूरत ना पड़े। इसके लिए सरकार ने दो नए फॉर्मूले पर विचार कर रही है। अब क्या है वो दो नए फॉर्मूले, वो आप देख लीजिए। केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी और दूसरे भत्तों को तय करने के बाद वेतन आयोग शायद दोबारा सिफारिशें नहीं दे पाएगा। अभी तक 10 साल में एक बार वेतन आयोग कर्मचारियों की सैलरी और भत्तों को लेकर सिफारिशें लगता है, लेकिन अब सरकार वेतन आयोग की सिफारिशों के बजाय सैलरी रिवीजन के दो नए फॉर्मूले पर विचार कर रही है। पहला है ऑटोमेटिक पे रिवीजन सिस्टम और दूसरा है एक्रोइड फॉर्मूला। क्या है दोनों फॉर्मूलों में अंतर, वो भी देख लेते हैं हम। सूत्रों के मुताबिक ऑटोमेटिक पे रिवीजन सिस्टम के तहत एक ऐसी व्यवस्था तैयार की जाएगी जिसमें पचास फीसदी से ज़्यादा डीए होने पर खुद सैलरी खुद ऑटोमेटिक रिवाइज हो जाएगी। वहीं एक्रोइड फॉर्मूले में केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी महंगाई की स्थिति और उनके परफॉर्मेंस से जोड़ दी जाएगी। Ackroyd formula nutrition food and agriculture F A O के पहले डायरेक्टर और न्यूट्रिशनिस्ट वे, वेडेल रुडेल एक्रोइड की सिफारिशों पर आधारित है। अब आगे आप देखिए इसमें किस आधार पर तय किया गया ये एक्रोइड फॉर्मूला। एक्रोइड ने अपनी सिफारिशें भारतीयों के खाने और कपड़ों की ज़रूरत के आधार पर तैयार की हैं। उन्होंने इस बात पर विचार किया है कि कमोडिटी की बदलते कीमतें किस तरह से एक आम आदमी को प्रभावित करती हैं। सरकार का मानना है कि वेलेस के यह फॉर्मूला पे स्केल को तय करने में भी बड़ी मदद करेगा। आगे आप देख सकते हैं इसमें क्या थी सातवें वेतन आयोग की सिफारिशें, वो भी देख लेते हैं। सातवें वेतन आयोग की सिफारिशें 28 जून 2016 को मंजूर कर दी गई थी। इसके तहत केंद्रीय कर्मचारियों की न्यूनतम सैलरी को सात हज़ार रुपये से बढ़ाकर अठारह हज़ार रुपये किया गया था। अपनी सिफारिशों में सातवें वेतन आयोग ने यह भी कहा था कि सरकार को सिर्फ दस साल में एक बार नहीं बल्कि समय समय पर कर्मचारियों की सैलरी को रिवाइज करना चाहिए। आगे आप देख सकते हैं इसमें कि महंगाई इंडेक्स से जुड़ेगी सैलरी, जो है नए वेतन आयोग के पे बैंड और ग्रेड पे के मुताबिक भुगतान कर दिया गया है और एक नया पे मैट्रिक्स डिजाइन किया गया है। अगर केंद्र सरकार सभी सिफारिशों को मान लेती है तो केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी और पेंशन को महंगाई इंडेक्स में जोड़ दिया जाएगा। अगर ऐसा सच में होता है तो कर्मचारियों की सैलरी रिवीजन सिस्टम काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो आपने डिटेल में देखा एक्चुअली क्या था कि सरकार जो है दो नए फॉर्मूले पर विचार कर रही है। पहला जो फॉर्मूला है मैंने आपको बताया कि ऑटोमेटिक पे रिवीजन सिस्टम है, यानी कि जैसे ही आपका जो डीए यानी महंगाई भत्ता है पचास परसेंट आपका क्रॉस करेगा तो ऑटोमेटिक आपकी सैलरी को रिवाइज कर दिया जाएगा। और दूसरा है जो है एक्रोइड फॉर्मूला, जो कि काफ़ी अच्छा है। इसमें क्या होगा कि एक्रोइड फॉर्मूले में जो आपके कर्मचारियों की जो सैलरी यानी कर्मचारियों के जो एम्प्लॉयज़ होते हैं जितने भी, उनकी महंगाई की जो स्थिति है, यानी कि आपको पता कि ऑल इंडिया कंज्यूमर जो प्राइस इंडेक्स का डेटा आता है उसके बेसिस पर ये आपका डीए होता है। तो उसके बाद में उनकी जो है जो सैलरी का डेटा आएगा, जो सैलरी की महंगाई का डेटा होगा उसके हिसाब से और उनके परफॉर्मेंस जो होगी उनके उसके हिसाब से आपको जो है आपके एक्रो फॉर्मूले में आपकी सैलरी बढ़ाई जाएगी। और दूसरा ये होगा कि इसमें जो कीमतें आपकी बदलती रहती हैं उससे क्या होता है कि एक आम आदमी को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती हैं, तो उससे जो आपकी अगर सैलरी उससे ऐड होगी, यानी कि जो आपके खाने और कपड़े की कीमत के आधार पर है, तो उससे आपकी सैलरी जो है ज़्यादा बढ़ेगी, क्योंकि महंगाई जो है दिन पे दिन बढ़ती जा रही है। तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि दोनों में से कौन सा फॉर्मूला आपका बहुत अच्छा है, और वीडियो अच्छा लाइक करिएगा, इसको शेयर जरूर सभी के साथ करिएगा। ऐसी न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.